परिदबाज लेके प्रतला विधान सभा के गाउं में बिछाई जा रही भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटिड की तेल पाइपलाइन को लेकर किसान लगातार विरोध कर रहे हैं किसान तेल कंपनी से अपने जमीनी हक का 40 प्रतिशत मुआफजे की मांग कर रहे हैं किसानों को 10 प्रतिशत दे दी गई है यह तेल पाइपलाइन कई गाउं से होते हुए जेवर तक पहुंचेगी वहें डीग गाउं के रहने वाले रादेशयाम ने जब इसका विरोध किया तो बीपी सी एल वालों ने रादेशयाम के खिलाफ सदर थाने में शिकायद दे दी है इसी को लेकर प्रतला विधान सभा के दरजनों गाओं के किसान थाने में रादेशाम के समर्थन में पहुंचे जब पत्रकारों ने इस मामले को लेकर जानका रिली तो रादेशाम किसान ने बताया कि जेवर एरपोर्ट के लिए प्याला बीपी सी एल से एक लाइन जा रही है जिसमें दरजनों गाओं की जमीन है बीपी सी एल वाले जमीन जमीदारों के साथ बहुत बड़ा फ्रॉट कर रहे हैं भारत के 2012 से 2013 के राजय पत्र में 40 प्रतिशत बाजार मूले लिखा गया है लेकिन यह लोग 20 प्रतिशत का रेट दे रहे हैं और 1961-62 के एक्ट को लेकर चल रहे हैं यह हम लोगों से जबरद बड़ा दिया जाए दिया जा रहा है और उसके बाव जुद बें 40 परसेंटे भी और बढ़ा के वह मौबजे की मांग कर रहे हैं तो यह राजबत्र में लिखा हुआ है डी सी साब को भी हमने ग्यापन दे दिया है यहां आज इन्होंने थाने में किसानों खिलाप एपिलिकेशन दे दिए तो किसान इकटे हो के थाने में पहुंचे हैं तो पहुंचे हैं किसानों को जमीन को भी यूज कर रहे हैं और जो पैसा है वो भी नहीं मिल रहा है समय पर फसल के भी पैसे नहीं दे रहे हैं किसानों के जमीन के पैसे नहीं दे रहे हैं जो सरकार की गाइडलाइन है उसके फेले इन्होंने एक लाइन निकाली थी उसमें 10% में इसा मिला था अब त् ambitious में विए account परस्ताव था मुड़े ऐर पास्ताप्तु से अप्लिकेशन दे रहे हैं कल अमरपुर थाने में भी अप्लिकेशन दी थी है और आज सदर्थाना बल्लगड में भी दी है अलग-अलग ये किसानों को परिशान कर रहे हैं अप्लिकेशन देने को परिशान कर रहे हैं वहीं किसानों का कहना है कि बाजार मूले में किसान का 40 प्रतिशत मुआफजा मिलना चाहिए वहीं बिवानी और गोहना से भी यह लाइन निकाली जा रही है और वहां के किसानों को 40 प्रतिशत मुआफजा दिया जा रहा है यह मामला यह है सर के एक जेवर एरपोर्ट के लिए 25 वीपीशल से एक लाइन जा रही है पेट्रोल की जिसमें बीशों गाओं की जमीन है तो वीपीशल वाले इन जमिदारों के साथ बहुत-बड़ात फ्राउड कर रहे हैं बहुत-बड़ा धोगा कर रहे हैं बारत के 2012-2013 क लेकिन यह लोग 20% कलेक्टर रेट का दे रहे हैं और 1961 के एक्ट को लेकर यह चल रहे हैं जबकि 1961 के एक्ट में भी बजार मुल्गा लिखा गया है ना कि कलेक्टर रेट का और अब यह जबरदस्ति हम लोगों से लाइन ले जा रहे हैं हमारी लेडियों के साथ अबद्र पर दिया है कल अभी अवरपूर चोकी में हम आज ने देखा है सिभी गाहों के खिसान बलाई थंत्रिया साप और पहलात और डीग सागरपूर कुलैना जलाका ककडिपूर जवा सब गाहों के आदमी कल अमरपूर थाने में बला रखे थे साब ने आज बल्लगण सदर में लेकिन ये लोग किसी वात को मान करके राजिनी है जबकि क साभ को हमने दस दो जार चोवीज को और उसमें सारी मागробिए अमने उसके वाद छैल ग्यार्य दो जार चोवीज को हमने while के लिए हमने उभी किसंदी उन्होंने हमसे एक हफ्ते का टाइम भागा कि एक अयर्छ म सब्सक्राइब करें लेकिन इन्हों ने एक अपते का भी इंद जार नहीं किया एक अपते से पहले इन्हें आमरपुर्चौकी में तरकास दे दी लड़ाई जगड़ा किया थंत्री वालों से अजाबर वालों से और इधर आकर के मेरे नाम राधय समसास्त्री के नाम बल्लव सब्सक्राइब के मास्टर प्लान में भी जमीन और इस जमीन में से जब यह लाइन निकल जाती है ना तो कोई नहीं सुनता फिर इसमें खूटा भी नगाड़न दा ये खरीदने की बात छोड़ो अश्यक्राइब के खिलाब राधय सानव बुद्याटीव का यह इसका कि इस मामले को लेकर पुलिस का कहना है कि मामले की अभी छानवीन चल रही है जो आज के बाद आगे की प्रतिक्रिया अमल में लाई जाएगी